Delhi में आज 30 सितंबर है। MANISHA VALMIKI जिसकी, जिनके साथ गैंगरेप हुआ, उसके बाद उनको जला दिया गया, सबूत नष्ट कर दिया गया। आप कल्पना नहीं कर सकते हैं क्या हो रहा है। देश की राजधानी Delhi के लुटियन जोन्स हो या Delhi यूनिवर्सिटी हो, आप PROTEST नहीं कर सकते हैं। सरकार डरी हुई है या डिक्टेटरशिप कर रही है, दो ही बात हो सकती है, या तो सरकार डरी हुई है या डिक्टेटरशिप कर रही है। मैं अभी लगभग कई सारे मोहल्लों में गया हूँ, वाल्मीकि सदन गया हूँ, वहाँ बहुत सारे पुलिस की तैनाती है। इंडिया गेट पर शाम में लोग इवनिंग वॉक करते थे, उनको मना कर दिया गया, बैरिकेड पर एकदम फुल जाम कर दिया गया है। तो सोचिए, कल्पना कीजिए कि यूपी में क्या होगा। दिन भर तस्वीरें आती रही, कहाँ डंडों से पिटाई हुई। सोचिए, जो पुलिस PROTEST रोकने में कामयाब होती रहती है वो अपराधियों को नहीं रोक पाती है, रेपिस्टों को नहीं रोक पाती है। मेरे साथ Delhi यूनिवर्सिटी के दो प्रोफेसर हैं जो लगातार SC, ST, OBC, minority और हर तरह के अन्याय के खिलाफ सड़कों पर होते हैं। उन लोगों को भी आज कस्टडी में लिया गया था, हिरासत में लिया गया था, उनसे खुद बात करेंगे। आ, आ, सुधांशु है मेरे साथ। सुधांशु, क्या हुआ था?
नहीं, हम लोगों ने आज शाम का छः बजे का कैंडल मार्च अनाउंस किया था यूनिवर्सिटी कैंपस में। चार गेट नंबर फोर है वहाँ पर। बहुत एक तरह से हम लोगों के लिए Delhi यूनिवर्सिटी के लिए जो है JANTAR MANTAR की जैसी जगह है जहाँ पर हम लोग हमेशा PROTEST करते हैं किसी भी मुद्दे के ऊपर, यूनिवर्सिटी टीचर्स का मुद्दा हो, बच्चों का मुद्दा हो और सोसाइटी का मुद्दा। हम लोगों को बार बार सुबह से फ़ोन आ रहे थे कि आप ये PROTEST नहीं कर सकते। हमने कहा कि भाई आप रीज़न बताओ क्यों नहीं कर सकते, तो जी नहीं अभी जो है धारा 144 लागू है, ये है वो सारी बात है। और ये धारा 144 देखिए Delhi में हमेशा लागू रहता है, वो उसका उसका ये मतलब नहीं होता है कि PROTEST करने से रोका जाता है। आज जो हुआ है वो ऐतिहासिक इस मायने में है Delhi यूनिवर्सिटी में कि एक एक आदमी जैसे जैसे लोग उस गेट नंबर फोर का से बहुत पहले कॉर्डन कर दिया गया था, उसको चारों तरफ से घेर दिया गया था। हम किसी सूरत में गेट नंबर फोर हम लोग को पहुंचने नहीं दिया गया और एक एक करके हम लोग पहुंचते गए और एक एक करके इंडिविजुअली उठा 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 के सबको थाने ले गए। ये नहीं था कि कोई बस लगा दिया, कोई एक आदमी अपना उतरता था वहाँ पहुँचता था,
इतने संसाधन है Delhi पुलिस के पास कि एक एक आदमी को थाने ले जा रहे थे।
एक एक को उठा रहा था, एक एक आदमी को उठा के ले जा रहा था। ये नहीं कि जैसे एक होता है कि जी आप लोग सौ लोग इकट्ठा हो गए, चलो बस में बिठाया, और नहीं, कोई पहुंचा, पता चला कि PROTEST करने आए, कैंडल मार्च के लिए आए, उठाया, बिठा जा ले जाके थाने में बिठा दिया। फिर मैंने जब वहाँ जाके जब सब लोग इकट्ठा हुए, हमने पूछा कि भाई क्यों बंद कर रहे हो, तो पहला उन्होंने बोला धारा 144 लागू है। मैंने कहा वो हमेशा रहता है जी, तो उससे क्या हो गया भाई, भारत सरकार ने ही जब लॉकडाउन खोला है तो ये तो बोला भारत सरकार ने कि सौ लोगों के आसपास हम PROTEST कर सकते हैं या इकट्ठा हो सकते हैं, तो हम तो सौ से कम ही हैं, हम लोग अस्सी पचासी के आसपास थे, तो फिर क्यों उठा लिया हमको, हमारे ऊपर तो एक्ट भी लागू नहीं हो रहा वो जब हम सरकार के हिसाब से चल रहे हैं। तो मैंने फिर कहा कि क्या इमरजेंसी लागू हो गया देश में, तो वहाँ से सीधा सीधा पुलिस वालों ने कहा हाँ देश में इमरजेंसी लागू है, मान लीजिए आप लोग। ये इतना खतरनाक बयान और सबने सुना इस बात।
यही रोकते हैं। LAXMAN YADAV हैं। लक्ष्मण, सरकार डरी हुई है या सरकार ने डरा दिया है लोगों को?
फ़िलहाल तो यही लग रहा है कि सरकार डरी हुई है, इसलिए लोगों को डरा रही है। सीधा सा मामला ये है।
जो सरकार खुद, जब तक जो सरकार में लोग हैं, वो लोग जब विपक्ष में थे, उन्होंने जितने उग्र प्रदर्शन किए हैं, उसका इतिहास हमारे सामने है। खुद ये सारे लोग विरोध प्रदर्शनों के ज़रिए सत्ता तक पहुँचे हैं। निर्भया का मामला हुआ तो सबसे ज़्यादा उग्र कौन लोग थे जो आज सरकार में बैठे हैं? सबसे ज़्यादा उग्रता से बयान देना, प्रधानमंत्री तक की आलोचना करना और उसके नाम पर इन्होंने ये साबित किया कि वो सबसे महिला हितैषी व्यक्ति हैं, वो सबसे ज़्यादा समाज की भलाई चाहते हैं और आज वही लोग सरकार में हैं और उन्होंने पूरे देश में जो सुधांशु जी कह रहे थे विश्वविद्यालय में इमरजेंसी लगाना, वो पूरे देश में लगा दिया। और जो डेमोक्रेटिक राइट है, हम प्रोफेसर्स लोग हैं, हमारी सबसे बड़ी नैतिक ज़िम्मेदारी ये है कि जो हम कक्षाओं में पढ़ाते हैं उसे समाज में जीता हुआ देखें। अगर समाज उस दिशा में नहीं जा रहा है जो हमारी ज़िम्मेदारी है, तो हम समाज के बीच भी उतरते हैं। और जब हमें उस पे उतरने से रोका जाए, जब हमें वह नैतिक
लेकिन LAXAMAN मैं समझ रहा हूँ, लेकिन जिस तरह से अभी भी छोड़ दीजिए, पहले बीजेपी, गैर बीजेपी शासित राज्यों में बीजेपी आंदोलन करती है, पश्चिम बंगाल में राजनीति कर रही है, महाराष्ट्र में राजनीति कर रही है, क्या लैक ऑफ़ लीडरशिप है, खासकर अगर हिंदी पट्टी की बात करें, खासकर यूपी की बात करें, जहाँ सबसे ज़्यादा सफरर हैं BAHUJAN समाज के लोग, जहाँ MANISHA VALMIKI का रेप होता है सात दिन तक केस, लेकिन जो बड़ी लीडरशिप है अपोजिशन की, चाहे वो MAYAWATI हो, अखिलेश, मैं खुल के कह रहा हूँ, वो सब गायब हैं। ये वजह है कि जो आप जैसे सोशल एक्टिविस्ट हैं वो सब पीट रहे हैं, मार खा रहे हैं, छोटे कार्यकर्ताओं को बलि का बकरा बनने के लिए छोड़ दिया गया है।
बिल्कुल, मैं तो ये कहूँगा कि ये लोग औपचारिकता निभा रहे हैं और इन लोगों को न जाने क्यों इस बात से भरोसा उठ गया है कि विपक्ष काम कैसे करता है। भारतीय जनता पार्टी ने इस देश को समझाया है कि विपक्ष में ऐसे रहा जाता है और सत्ता में ऐसे रहा जाता है। आपको अभी भी समझ में नहीं आ रहा, आप डर करके सोचते हैं या पीछे रह करके, चार कदम पीछे रह करके आप ये सोचते हैं कि आप इनका राजनीतिक विकल्प बन जाएँगे। असंभव। आपको यह जोखिम दिखाना होगा। आप ट्विटर से राजनीति नहीं हो रही है। जहां जहां भारतीय जनता पार्टी की सरकार नहीं है, आप वहां जाकर देखिए उनका कैडर, उनकी टॉप लीडरशिप क्या करती है। सीधे वो सड़क पर उतरे रहते हैं। हमारे नेता जो सामाजिक न्याय के नाम लेने वाले लोग हैं, ये लोग न जाने क्यों सड़क से दूर हैं। आपके कार्यकर्ता सड़क पर उठ रहे हैं। यूपी में सबसे ज्यादा लाठियां अगर किसी पे पड़ रही हैं तो समाजवादी पार्टी कार्यकर्ताओं पे, नेताओं पर लाठियां क्यों नहीं पड़ रही? ये सवाल हमें उनसे पूछना पड़ेगा। आपकी लीडरशिप कहाँ है? BAHUJAN समाज पार्टी सड़क से गायब है, तो सारी ज़िम्मेदारी क्या उनके कैडर या सामाजिक आंदोलनकारियों ने ले ली है?
आपने बड़ी अच्छी बात कही, या तो इनको अपोजिशन का बीजेपी से विपक्ष में कैसे रहते और सत्ता में रहते। चलिए विपक्ष वाला नहीं सीखे, सत्ता वाला सीख पाएँगे।
असंभव। जब आप विपक्ष में नहीं रह पा रहे हैं तो सत्ता में भी आप ऐसे ही डर कर रहेंगे। आप वही है, हाथ भी तना रहे और कांख भी दबी रहे, मुट्ठी तान कर ऐसे विरोध नहीं होता।
नहीं, एक चीज़ मैं इसमें एक चीज़ जोड़ता हूँ, देखिए ए, एक ये जो कह रहे थे, मैं आपको एक, मैं तो उदाहरण दे रहा हूँ और बार बार ये कह रहा हूँ लोगों से कि ये जो जितने आज विपक्ष की पार्टियाँ हैं ना, उनको राजनाथ सिंह, रविशंकर प्रसाद, अरुण जेटली, बहुत उससे ज़्यादा इलीट तो नहीं होंगे ना ये लोग।
सुधांशु क्या लग, मैं मैं सुधांशु, हाँ।
उनके वो फ़ोटोज़ को अपने घरों के अंदर लगान लेना चाहिए जिसमें वो सर के ऊपर सिलेंडर लेके PROTEST कर रहा है। ये राजनाथ सिंह भी तो चीफ मिनिस्टर रहा है ना, और ये आ, उनका देहांत हो गया, सुषमा स्वराज, ये लोग छोटे लीडर थे क्या? उन्होंने PROTEST दिखाया था ना, जब महँगाई के खिलाफ आंदोलन होता था तो ये लोग गले में प्याज और टमाटर बांध के घूमते थे, इनको तो शर्म नहीं आती थी। ये जो आज विपक्ष में बैठे हुए लोग हैं उनको क्यों क्यों शर्म आ रही है और क्यों सड़क पे नहीं आना चाहते, ये बहुत बड़ा सवाल है। और हो ये रहा है, देखिए हम लोग एक्टिविस्ट हैं, हम लोग सोशल, हमारी फॉलोइंग उतनी तो नहीं है ना कि हमारे उतर जाने से पूरा देश ये हो जाएगा। आज जो है विपक्षी पार्टियों के नेता, अगर मैं तो उस दिन भी मैं चाह रहा था,
ये लोग डरे हुए हैं या मज़े ले रहे हैं कि हम तो आ ही जाएँगे, या नए लीडरशिप की ज़रूरत है इस समय?
देखिए बिल्कुल दोनों, देखिए डरे हुए से ज़्यादा मैं कह रहा हूँ ये काहिली है, ठीक है। डरना, भाई आप राजनीति करने उतरे हैं, अभी कांग्रेस है ना एक, मैं ठीक है कि और जगह पर मैंने किसान आंदोलन के दिन मैंने सोचा था कि मैं पूछूं कि तुम्हारे सी डब्ल्यू सी के मेंबर कितने आज किसानों के साथ खड़े हैं, उसका नाम बताओ। लेकिन उसी में से एक व्यक्ति है जो यूपी में कम, कमाल कर रहा है, वो भी देखना, तो उसको उसको लोग क्यों नहीं लोग देखना चाहते हैं? और दोनों तीनों पार्टियां या दूसरे राज्यों में पार्टियां कर रहा है ना एक, एक आदमी, उतर करो उस तरह से। वो एक्चुअली क्या है, ये लोग मतलब जो एसी कमरों में रहने का जो मतलब इनके अंदर बैठ गया है ना, वो पूरे समाज को नुकसान कर रहा है। और ये जो लोग बातें पहले लोग कहते थे कि विपक्ष नकारा है, आज हम लोग को फील हो रहा है कि विपक्ष नकारा। आप मुझे बताइए, HATHRAS के दोनों ही जो है सुरक्षित सीट के एमएलए और एमपी वहां से जीते हुए हैं, क्या कर रहे हो भाई? वोट मांगने वक्त तो दलित बन जा जाओगे, तो वोट मांगने वक्त पिछड़ा बन जाओगे। आज उस दलित लड़की के साथ जो हुआ है उसके उसके पक्ष में तुम खड़े नहीं होगे तो किस मुंह से तुम वोट मांगने जाते हो?
शेड्यूल कास्ट में सबसे ज़्यादा बीजेपी सपोर्टर्स होते हैं वाल्मीकि समाज के लोग, उनको रामायण से वाल्मीकि महाराज थमा दिया गया है। क्या लगता है कि ये सारी घटनाओं का कुछ असर पड़ेगा सोशली और लोग समझ पाएंगे राजनीति को, या अभी भी बहुत देर है, बहुत लंबा सफ़र है? लक्ष्मण,
देखिए, हमारा समाज अभी भी घटनाओं का आदी हो चुका है और घटनाओं को उतनी ही जल्दी भूल जाता है। स्थायी बदलाव जिसकी हम अपेक्षा करते हैं कि समाज बदलेगा, वो लोग समझेंगे, उनका आप आप ये सवाल पूछ रहे हैं ना कि उनका राजनीतिक समझ बदले, ये घटनाओं से नहीं बदलने वाली। रोज मारे जा रहे हैं यूपी में दलित पिछड़े आदिवासियों का ही तो इनकाउंटर हुआ, फेक इनकाउंटर, 1200 इनकाउंटर, कितना असर पड़ा। पैदल गए Delhi से कितने लोग, बंबई से कलकत्ता से पैदल गए, यूपी बिहार के लोग थे ना, उनमें 99% दलित पिछड़े आदिवासी आदिवासी से भूल गए। आज MANISHA VALMIKI का मामला है, इस पर तो पूरे देश के पचासी फीसदी BAHUJAN है, सड़क पर उतर के पूरा देश जाम कर देना चाहिए। आज जो आपका पहला सवाल था कि मोदी सरकार डरी हुई है, बिल्कुल डरी हुई है, उसे डर है कि कहीं ये BAHUJAN एक ना हो जाए। लेकिन समाज में मुझे एक इस बात की निराशा है कि वह बदलाव तब तक नहीं आएगा जब तक समाज वैचारिक तौर पे, सांस्कृतिक तौर पर सजग और एकजुट नहीं होगा।
सॉल्यूशन, हम लोग प्रॉब्लम पर बात कर रहे हैं, सॉल्यूशन क्या है सुधांशु, सॉल्यूशन क्या है? अगर देखिए हम लोग ऐसा तो है नहीं पैदा हुए हैं तो मरेंगे भी, हमारी नैतिक जिम्मेदारी हमको काम भी करेंगे, हम बैठ तो जाएंगे नहीं, हम अपनी नस्लों के लिए लड़ रहे हैं, किसी पर एहसान नहीं कर रहे हैं। क्या सॉल्यूशन है एक पत्रकार के तौर पे, एक प्रोफेसर के तौर पे, एक सोशल साइंटिस्ट के तौर पे, क्या नए लीडरशिप की ज़रूरत है, आप लोग को आगे आना चाहिए?
नहीं, देखिए लीडरशिप का क्या है ना, दो चीज़ें हो जाती है इसमें। जैसे ही आप कोई पॉलिटिकल मोटिवेशन की तरफ जाएंगे तो उसका एक अलग इमेज बना दिया है। तो हम लोग का उस पर्पज़ से तो हम हम लोग काम नहीं कर रहे हैं। कम से कम हमारा पर्पस ये है कि भाई सोसाइटी कम से कम समझे कि उसके साथ क्या हो रहा है। हम लोग उस पे, उस फ्रंट के ऊपर काम कर रहे हैं। लेकिन अल्टीमेट बात क्या है कि हम रह रहे हैं डेमोक्रेसी में, और डेमोक्रेसी डिसाइड होती है कि भैया किसकी सत्ता है। और हम लोग जो हम सब एक्टिविस्ट हैं उसको उस तरह के हम लोग लाख कोशिश कर लेंगे। हम तो कई बार उदाहरण देते हैं भाई सोशल एक्टिविज्म में आप रहते हैं तो हज़ारों लाखों की रैलियां कर देते हैं और आप इलेक्शन लड़ने उतरते हैं तो आपको तीन हज़ार वोट मिलता है। तो एक तो सोसाइटी के अंदर वो प्रॉब्लम है हमारी सोसाइटी के अंदर, अदरवाइज इतनी हिम्मत हो जाती है। मैं तो मुझे कई बार लोग जब कहते हैं कि भाई बावन परसेंट OBC और हम टोटल पचासी परसेंट हैं, तो मुझे कई बार मैं कंफ्यूज हो जाता हूँ कि क्या वाकई हम पचासी परसेंट हैं। दिखता तो नहीं है। जब हमारी हमारे ऊपर जब आफत विपत आती है, समस्याओं, हमारा मतलब कोई इंडिविजुअल एक्टिविस्ट की बात नहीं कर रहा, हम अपने सोसाइटी की बात कर रहे हैं। आज बताइए मनीषा बांगर के साथ देखिए रेप हुआ, एक घटना, सॉरी MANISHA VALMIKI के साथ जो हुआ रेप हुआ, एक बहुत विभत्स घटना है।
MANISHA VALMIKI,
वो उस तरह की और भी इस देश में होता रहा है। दुर्भाग्यपूर्ण कहाँ से शुरू होता है कि जो जो एडमिनिस्ट्रेशन को जो अपनी भूमिका निभानी चाहिए था वो ओपन में आ गया है कि वो अपनी भूमिका नहीं निभा रहा, खुले में कर रहा है। और जो लोग हिंदू धर्म की ठेकेदारी करते हैं और बड़ा हिंदू धर्म से जिनको लगाव है और हमारे समाज के लोगों को भी लगाव है, वहाँ पर साफ दिख रहा है कि पेट्रोल डाल के पुलिस वाले उसको जला रहे हैं। फिर भी हमारे अंदर कुछ ज़मीर अगर नहीं जग रहा तो फिर हम ना तो हम इसका मतलब हम हिंदू भी नहीं है ईमानदारी से।
जो S C S T O B C minority आपको हिंदू कहता है, जो ब्राह्मण या मनुवादी जातिवादी, उससे कहिए कि हमको सीधा ब्राह्मण बना लो भैया। LAXAMAN, सॉल्यूशन क्या है एग्जैक्टली बताइए, लास्ट सवाल। कोई सॉल्यूशन है? क्योंकि हर चीज़ का सॉल्यूशन तो होगा। डॉक्टर अंबेडकर लड़के आए हैं, फुले प्रिय से विकट परिस्थितियां रही है, आज क्या सॉल्यूशन लगता है?
मुझे लगता है कि डॉक्टर अंबेडकर का आपने नाम लिया तो सोल्यूशन उन्होंने भी एक दिया था, पे बैक टू सोसाइटी, संगठित रहो, संघर्ष करो, शिक्षित बनो। आज भी सूत्र वही है, व्यवहार बदल सकता है। हमारे लोगों की जिम्मेदारी, हम अपनी भी कमी मानते हैं, जैसे हमने नेताओं की कमी गिनाई ना, वैसी हमारी भी कमी है कि हम बौद्धिक तबके के लोग, पढ़े लिखे लोग, प्रोफेसर्स लोग, जनता की भाषा में जनता से संवाद शायद नहीं कर पा रहे हैं। हमारी जनता इसलिए हमारी बात नहीं सुन रही है, ये हमारी भी विफलता है। हमारे पास यही रास्ता है कि हम इन बातों को और आसानी से अपने लोगों को समझाएं और पचासी फीसदी लोगों को घटनाओं को भूलने न दें और यह साबित कर दें कि घटनाओं के पीछे प्रवृत्तियां एक हैं। उन प्रवृत्तियों को पहचानिए जो चुनाव के समय आपको झूठ में फंसा करके वोट ले लेती है और आप ही के शव पर वो अपनी राजनीति कर।
एक आखिरी सवाल अपनी तारीफ के लिए, SOCIAL MEDIA का कुछ इम्पैक्ट दिख रहा है? पहले हमारे पास टीवी अखबार नहीं था, हम ये भी नहीं जान पाते थे, भंवरी देवी होता था, खैरलांजी होता था, हम नहीं जान पाते थे। अब कुछ यूनिटी बन रही है, कुछ SOCIAL MEDIA की वजह से यूनिटी बन रही है, हम इन्फॉर्मेशन कम से कम पासेस कर रहे हैं।
हाँ बिल्कुल। एक देखिए, एक कनेक्ट भी जो है आज के डेट में, जैसे अभी मैं पीछे काफ़ी सारे आंदोलन चलाया, आपने उनको कवर भी किया, तो उस वो SOCIAL MEDIA से ही हम जुड़े ना। मतलब आंध्र प्रदेश में, तमिलनाडु में अगर लोग हमारे साथ जुड़ के काम किया, हम उनके साथ जुड़ के काम किए, तो वो SOCIAL MEDIA का इम्पैक्ट था। और देखिए मजबूरी भी है हमारे हमारे लिए SOCIAL MEDIA मजबूरी है, क्योंकि आपको मेन मीडिया आपको दिखाएगा ही नहीं। इतनी विभत्स घटना को अगर मेन मीडिया कवर नहीं कर रही है तो और किस वजह, किस घटना को कवर करेगी? तो स्ट्रेंथ तो हम लोग को मिला है फेसबुक, ट्विटर या और आप लोग जैसे है जो यूट्यूब चैनल चला रहे हैं और सोसाइटी के लिए काम कर रहे हैं, आप लोगों की बड़ी भूमिका है। और आप आप देखिए ना कि एक अल्टीमेट आस हम लोग को जगते है कि भाई हम लोग को और हमें उन जिन तक पहुंचना है वहां तक आप लोग पहुंचा रहे हैं। सच्चाई ये है कि भाई हमें अपने समाज तक पहुंचना है और आपके साथ हमारे अपने समाज के लोग जुड़े हुए हैं, तो हम वहाँ तक पहुँचते हैं तो हमें लाभ तो हो रहा है आप लोगों की वजह से, आपको, हमको और हमारे सोसाइटी को बहुत लाभ हो रहा है। दिक्कत उसमें भी एक जो शुरू हुई है कि आजकल कुछ फोकस्ड करके कुछ जो एक्टिविस्ट जो आगे बढ़ के सरकार के खिलाफ काम कर रहे हैं, वहाँ पर भी उनके ऊपर बंदिश लगाने की कोशिश हो रही है।
LAXAMAN, क्या SOCIAL MEDIA वोट तो डालने के लिए रोक नहीं सकती सरकार, वोट तो डालने देगी, क्या SOCIAL MEDIA पर जो गुस्सा पनप रहा है वो सड़कों पर भरे न उतरने दे? SOCIAL MEDIA की वजह से वोट का नुकसान हो सकता है बीजेपी को, लोग गुस्से में है, बिहार में दिख सकता है।
अब बिहार चुनाव एक प्रयोग होगा, उसको देखा जा सकता है कि उसका परिणाम क्या होता है, क्योंकि चुनाव बहुत हुए, कई बार ये हारे भी हैं, जहाँ हारे वहाँ विधायक खरीद करके सरकारें गिरा करके उन्होंने अपनी सरकार भी बनाई है। ये इसके परे चलते हैं। SOCIAL MEDIA हमारे लिए, जिसको आप भी अक्सर कहते हैं कि वो BAHUJAN MEDIA है, क्योंकि मेन स्ट्रीम मीडिया उन्हीं से पैसा लेती है जो लोग केंद्र में सरकारें बनवाते गिराते हैं, विधायक खरीदवाते हैं। तो हमारे लिए आवाज़ कौन है? हम Delhi विश्वविद्यालय में जब हम सारे लोग बोलते हैं, उसकी आवाज़ देश के कोने कोने तक जाती है, तो वो हमारे लिए यही मीडिया है। तो इसका असर तो है, निश्चित रूप से मैं उम्मीद करता हूं कि बिहार चुनाव में उसका एक परिणाम दिखेगा, लेकिन दीर्घकालीन असर इसका ज़रूर दिखेगा। एक नई पीढ़ी बदल रही है। मैं उम्मीद करता हूं कि इसी SOCIAL MEDIA के ज़रिए जब वो हमारी बातों को सुनती है, समझती है, तो उसका व्यवहार में असर भी दिखेगा। और अगर यह राजनीतिक नेतृत्व इस पूरे आक्रोश को एक दिशा दिखा सकता है, संगठित कर पाएगा, तो वो नेतृत्व और मजबूत होगा। अगर नहीं दिखा पाएगा तो जनता अपने बीच से नए नेता भी पैदा करती है, जनता चुप नहीं रहेगी।
तो आप आप भरोसा नहीं करेंगे जिस तरह के हालात है देश में, देश की राजधानी Delhi में भी, एक डेमोक्रेसी में भी आप एक विरोध प्रदर्शन नहीं कर सकते हैं। ऐसे LAXMAN YADAV, सुधांशु जैसे लोग हैं जो हर मुद्दे पर अपना कंफर्ट जोन छोड़ के सड़कों पर आ रहा है। मुझे लगता है कि एक पत्रकार के तौर पे मैं निजी अपनी विचार रख रहा हूँ कि S C S T O B C minority, जिसको हम BAHUJAN समाज कहते हैं, उनको इन जैसे लोगों की एक पॉलिटिकल लीडरशिप की ज़रूरत है। आप लोगों की क्या प्रतिक्रिया है? क्योंकि आपकी प्रतिक्रिया हमें अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दीजिएगा। पूरी बातचीत सुनने के बाद क्या लगता है कि हमारी लीडरशिप फेल हो रही है और हमें नए लीडरशिप की ज़रूरत है क्या? कैमरामैन तारा दत्त के साथ SHAMBHU KUMAR SINGH, national Dastak, Delhi.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएँ, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएँ। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।